प्रेस कलब सोलन के सोजनने से देश भक्त वा हिमाचली सांस्कृत पर आधारित हिम कलश्ट सांस्कृत कारेकर्म का आयोजिन किया गया दोरान उत्तरक्षेतर के रास्टे स्वाय सेवक संग संगठन मंतरी वीजे सिंग नड़ा ने बताओर मुख्य अतिती शिर्कत की जबकि सोलन पुलीस अधिक चका मदुसुदन शर्मा विशेश रूप से मौजूद रहे कारेकर्म का शुवारम गन्मानी अतितियों दोरादी प्रोजलित करके किया गया जिसके बाद वंदे मातरुबा शीव कल्चों की वापसी भजन के साथ कारेकर्म को शुवारम किया गया कलश कारे करम में सोलन जिला के विभिन स्कूलों वा नीजी स्कूलों के लगबग 200 बच्चों ने भाग लिया भारती जनता पार्टी सोलन दो गुट में बठी साफ नजरा रही है सोलन में आज कल सक्रिय हुए गुट भाजबा के दिगज नेता शांता कुमार के माने जा रहे हैं तो दूसरा सोलन की राजनेती के किंग विधान सभा अध्यक्ष राजी बिंदल के पुराने साथियों और कारे करताओं का है बेशक राजी बिंदल सोलन से सिर्मौर चले गए हैं लेकिन कारे करताओं में उनकी पकड आज भी उतनी ही मजबूत मानी जाती है लेकिन कुछ महीने से शांता कुमार गुट इस पकड में सेंद लगाने का पुरजोर कोशिश कर रही है और बिभिन कारे करमों के माद्यम से अपनी उपस्किती जादा दिखाकर अपने वर्चसों को स्थापित करने में जुटी हुई है इस गुट में जब से पूरु मंत्री महींदर सिंग सोफत की एंट्री हुई है तब से शांता गुट की सकरियता सोलन में जादा बढ़ गई है आज भी भाजपा द्वारा प्रेसवारता का आयोजिन किया गे जिसमें यही गुट खावी नजराया जिसमें बढ़ती जनसंक्या और घटे संसादनों पर आयोजित होने वाले कारेकर्म के बारे में विस्तार से बताया गया प्रेसवारता की अध्यक्षता महिंदर सिंग सुफत ने किया और इस मौके पर भाजपानेता राजश कश्चप भी विशे शुरूप से मौझूद रहे पूरों मंतरी महिंदर सिंग सोफत ने बताया कि सोलन में बेहद महत पूर्ण विशे बढ़ती जनसंख्या और घरते संसादनों को लेकर कारे कर्म का आयोजिन किया जा रहा है जिसमें चुनावी राजनेती से सन्यास ले चुके शांता कुमार बता और मुख्यतिती शामिल हो हमारा ऐसा मानना है कि देश की सारी समस्याओं की जो जंगनी है वो बढ़ती हुई जनसंख्या है जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती है वैसे वैसे संसादन जो है बढ़ते हैं हमारा मानना है कि अब समय आ गया है कि देश को और देश की सरकार को एक स्टीक नड़ने करना पड़ेगा कि किस परकार से हमें जनसंक्या को मियंतरत करना है भले इसके लिए कनोन बनाना हो भले समाज को जागरित करना हो भले जनसंक्या बढ़ा रहे हैं वालों को नरुसाइद करना हो और भले इस कारकरम को सफल बनाने के रिए सहयोग करने वालों को परुसाइद करना हो